नमस्कार आप देख रहे हैं पोलिस महानगर तो आए शुरुवात करते हैं आज की कुछ खास खबरों से महारास्ट के शिंदु दुर्ग में श्रत्रपती सिवाजी महाराज की मूर्ती गिरने की घटना पर सियासी पारा चड़ा हुआ है विपक्षि लगातार पीएम मोधी और बीजेपी को घेर रहा है इसी कड़ी में शिबशेना यूबिटी सांसद संजेर राउत ने भी मुंबई में मीडिया से बातचीत के दौरा निशाना साधा है उन्होंने कहा कि हर्चीर के पीछे देवेंदर फंड वी सी मास्टर माइंड और महाराज में यही समश्या है ये बात पूरा देश और पीएम मोधी जानते यही बज़ाए कि उन्हें माफी मांगनी पड़ी है लेकिन सबाल ये क्या शिर्फ माफी मांग लेने से मामला सुरस जाएगा संजे राउत ने आगे कहा कि केबग सात महिने में च्रथरप्ती सिवाजी महराज की प्रत्मा ढहरी तो क्या हम चुप रहे हैं हम आज सिवाजी महाराज के सम्मान में विरोध प्रदर्शन करने जा रहे हैं। राउत ने कहा देवेंदर फंड वीज आप महारास के खलनायक हैं। चत्रपती सिवाजी महाराज की प्रतिमा धेने की घटना पर M.B.A की द्वारव विरोध मार्च निकाले जाने पर महारास के उप मुख्य मंतरी देवेंदर फंड वीज ने कहा कि ये जो आज आंदोलन हो रहा है पूरे तरीके से राजनीती का आंदोलन है। इन्होंने कभी भी चत्रपती सिवाजी महाराज का सम्मान नहीं कि आप मुझे पंडित नहरू और इंद्रा गांधी का लाल किले से एक भाशर दिखाईए जिसमें उन्होंने चत्रपती सिवाजी महाराज का उरले किया हो। पंडित महरू तो अपनी भारत की खोश किताब में भी छत्रपती सिवाजी का अपमान किया, क्या उसकी माफी, कॉंग्रेस पार्टी और महाविकास अगारी मांगीगी? अब तक की खबरों में बस अतना है, ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें हमारी साथ, तब तक के लिए नमश्कार अब तक के लिए नमश्कार